हेलो एप्रिवन कैसा रहा आज का दिन फिर आप लोग का आज तो पूरा घर पर सब लोग खेर अच्छी बात है बहुत जरूरी है कि आज हम लोग जब तक कि इंफेक्शन की चेन को खतम नहीं करेंगे तब तक बहुत रिस्क है जैसे सब से अधर कंट्रीज में चीज़ें च चल रही है तो सब की सोच से उपर निकल गया करोना का जो तो कोशिश करेंगे सब लोग अपने घरों में रहें अच्छी बात भी है चलिए घर पर बैठे हैं आराम से पढ़ाई हो रही है कोई डिस्रेक्शन नहीं है बट जो लोग डेली में काम करने वाले थे जो अपना रोजमर्रा का अपना काम करते थे उन लोगों के लिए बहुत सारे इश्यूस खड़े हो रहे हैं खैर जरूरी था तो आज का जो यह वीडियो है बहुत ही एक चोटा सा शॉट वीडियो लेकर मैं आया हूं कई बार मैंने देखा जो मेरे कमेंट सेक्शन में कई बच्चों परसनली मेल करके भी पूछा है कि सर कैसे करें कैसे पढ़ा जाए तो इसमें बहुत वीडियो है आज मैं आपको दो प्रैक्टिकल टिप्स देना चाहता हूं और इन टिप्स को बिलीव ही मैंने बहुत फॉलो किया है अपने यूजी एक्जामनेशन के टाइम पर भी अपन करनी है आप चाहते हैं आप कम से कम टाइम में ज्यादा से जादे चीजों को ग्रेस्ट करें इसका मतलब आपकी रीडिंग स्पीड जो आपकी स्पीड है पढ़ने की टाइच वी फास्ट कई लोग क्या गलती करते हैं वह बोल बोल के पढ़ते हैं सुपोस आप कुछ भी जैसे बायो का एक्जामपल लें उन्होंने बोला कि माइटोकॉंड्रिया इस दा पावर हाउस ऑफ सेल तो वह बोल के नहीं पढ़ रहा है तो यहां पर बोल रहा है अब यह समझो कि आपको चीज को समझने के लिए किसी चीज को बोलने के ज़रत नहीं है जस्ट आप आप फिफ्थ टाइम में इजली दिख जाएगा कि सामने क्या लिखा हुआ है आपको जिस स्कैन करना है माइटोकॉंड्रिया इस दा पावर हाउस ऑफसर वो दिखने में आपको कम नई टाइम लगेगा बजाए की बोलने के वैसे आप जानते हैं सब लोग जब लाइटनिंग ह होती है किसी भी में लाइट ट्रेवल्स फास्टर दें सामन तो आपको क्या कोशिश करनी है चीज़ों को फास्ट पढ़ना है या कोई काईगा कि सर हम तो फास्ट पढ़ेंगे तो समझ में कैसे आएगा आप एक काम यह कर सकते हैं मत समझ में आने दीजे एक दू बार कोश हो सकता है आपको खुछ समझ में ना है लेकिन फिर आप क्या करिएगा अपनी स्पीड को 600 से 400 कर देजेगा और आप देखिएगा आप कितना इजी फील करेंगे यह बिल्कुल वैसा है जैसे हम लोग गाड़ी चलाते हैं नया नया गाड़ी चलाते हैं तो दस पर ही दिल ध और वह आपको कही ना कहीं पर भीबनेफिट पहुंचाएगी आप अगलेए 2-3 दिन में स्कीप ट्रीटिस कर सकते हैं देखें थोड़ा सा दिकट होगी क्योंकि यह अपना डोमेंच छोड़ते हैं अपना एक प्फॉर्ट जन को छोड़ते थोड़ा सा दिक्कत होती है पर मेरे इसाब से अगर आप इसको ट्राई करेंगे तो यह आपको बहुत फायदा पहुंचाएगा सेकंड कई लोगों ने पूछा कि सर किस वक्त पढ़ा जाए कि हमको जादा से याद हो जाए सकी तो मेरे इसाब से जो सोने से एक घंटा पहले का जो टाइम है उसको आप रिविजन के लिए रख लिए जो भी आपको major formula याद करने हैं जो भी छीज़ें आपकोnewize करने है सोने से एक घंटा पहले अराम से याद करें मैं तो और जो useful informations है वो अंदर ली जाती है तो मेरे साब से जो आपने just सोने से पहले पढ़ा होगा वो कहीं न कहीं पे mind उसको तेजी से grasp करेगा और उसको याद रखने में हमेशा आपको मदद मिलेगी और अगर उठते ही उस चीज़ को आप एक बार और देख लेंगे तो मेरे साब से सबसे best रहेगा और अकसर लोगों को सोने के 40-30-40 मिनिट के बार आरियम स्लीप में वो चले जाते हैं और आरियम स्लीप में सबसे बढ़िया processing होती है लड़ने की तो मेरे साब से आज के लिए जो दो सबसे useful tips हैं एक अपनी speed बढ़ाईए सेकेंड आप जो भी चीज़ आपको याद करने वाली है उसको सोने से एक घंटा पहले आप याद करने की कोशिश करिए उसको पढ़ते पढ़ते आप सो चाहिए बाकी एक और चीज़ के लिए ये वीडियो मैंने बनाया था आप सब लोग का बहुत बहुत धनेवार बहुत बहुत थैंक्यू हम लोगोंने जो crash course launch किया उसके लिए इतना बढ़ी है response मैंने उमीद भी नहीं करी थी more than 900 forms have been filled up अभी जब मैंने last time 8 विज तक देखा था फिर मैं आपका यह आप देख रहोंगे कि मुझे response मिला चुली मुझे खुशे इस बात की है कि हम लोग लगभग लगभग आप मानिए तीन लाख के उपर का हम लोग revenue cross की हैं और मेरे हिसाब से तीन बच्चे रेडी हैं जो कि एक साल वो एक से तीन महीने के बच्चे हैं उनकी surgery हो जाएगी वो भी एक normal बच्ची की तरह कर सकते हैं तो इतने अच्छे काम में आपने इतना support कर रहे हैं कहीं ने कहीं पर मुझे लगता है जो लोग इसको join कर रहे हैं अब इसमें चाहे फल मिले चाहे ना मिले जरूर मि मिलेगा बेटा आपको life में कहीं ने कहीं इसका फल जरूर मिलेगा आप अच्छा काम कर रहे हैं आपके साथ अगर भगवान है आपके साथ भी अच्छा करेगा यहां नहीं हो सकता है तो life में कभी ना कभी अरकिन इसका fruit इसका जो reward हो आपको जरूर मिलेगा अच्छे काम ह आप उसको का ध्यान से देखे होगे, तो उसमें जो टॉपिक्स हैं, उसमें से 4-5 टॉपिक, कानिटिक थेओरी ऑफ गया, स्केर नॉर्स थेओरम, और आपका फर्स लॉप थर्मडियनेमिक्स, वेंस दिस्ट्रेस्मेंट लो, यह सब एक ही टॉपिक है, जो कि मैं 2-3 घंटे मैं अल्रेडी कवर करके बैठा हुआ हूँ, और 2-3 लेक्टिर्स में एक्चुली क्रैश, आप यह खुदी सोचे न, क्रैश कोर्स में दुबारा से मैं क्या पढ़ाँगा, तो क्रैश कोर्स में मेरे सीनियर सर है, अलोक सर वो भी रहेंगे, और 2-3 सर और है, तो कुछ टॉ करेड़ी हो जाएगा, कल की डेट में देखिया, अगर मुझे ओफिस तक जाने दिया इन लोगों न, क्योंकि आज तो गाड़ी निकली नहीं, अगर कल निकलता है, तो मैं ओफिस से नहीं, तो फिर घर से ही कोशिश करूँगा, मोबाइल के थूप, क्योंकि इसमें का वीडियो भी डल जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं है, जो भी वीडियो आप से मैंने बोले हैं, उनको हम कम्प्लीट कर देंगे, हाँ, तीन-चार टॉपिक में रोक के बैठ हूँगा, जैसे न्यूपलियस है, सेमी कंड़क्टर, क्योंकि उसको कुछ और सर लोगों ने ब पैसा को इसकोर्स की फीस नहीं है, हमारा परपस यह है, आपके पढ़ा की पढ़ायी हो गई, आपको बैस से बस सीट जा मिल गई, बाकी लोग भी दे रहा है, मैं यह नहीं कह रहा है, हम सबसे बढ़ाई कर रहा हैं, काफी लोग है, XYZ में नाम नहीं लूँगा, لेकिन आ फ्री है जिसको जिसके पास जाना है बस क्या है कि जिसको पकड़ गता हुसको छोड़ना नहीं है चार जग़ना है मेरी बान सब्द देख लूँ इसको भी देख लूँ Y को भी देख लूँ अच्छा भी अव्य प्री बज चिनलुग आध स्रों अमन भीया चुछ है हम हों जो भी मेंदाली से अपना काम कर रहा है सब अच्छा काम कर रहा है बस यहां पर यह खुशी है कि हम पढ़ाई भी कर रहे हैं आप लोग पढ़ भी तो शायद उस मुकाम पे आके आपको भी लगेगा कि अरे कभी आज से 10 साल पहले हमने भी किसे के लिए कुछ contribute किया था बस यह एक उसमें एम है और कुछ उसमें ऐसा नहीं है तो crash course के लिए again मैं फिर से बहुत बहुत थैंक्यू कहूंगा इतना बढ़ीया response आप लोगों ने दिया और अभी भी 100-200 seat ने जो खाली है उसके लिए मैं चाहूंगा आप लोग और बढ़ीया response ने अगर crash course अच्छा लगता है आप लोग उसमें अपने मन से 400, 500, 100, 10, 20 किसी बंदे ने किसी टीचर ने किसी टेक्निकल स्टाफ ने हमसे नहीं बोला कि सर्फ हम एक पैसा भी चार्ज नहीं करेंगे आप लोग इतना अच्छा काम कर रहे है हमसे जो possible होगा हम सारी service free में करेंगे आप सारा का सारा पैसा डाइवर्ट कर दीजे बच्चों की surgery में ठ पातंग चल रहा है इसमें आप लोग ज्यादा दिमाग मत लगाईए नीट पोस्पान होगा क्या होगा कैसे होगा इससे हमको मतलब नहीं अपना पढ़ाई करिए नीट पोस्पान होगा कही ना कहीं बेतने सारे online platforms हैं वो आपकी मदद के लिए आगे खड़े हो रखे हैं स बिजल्ड के बारे में हमको नहीं सोचना है वो सिर्फ अपने काम पर फोकस करना है ओके होग आप सुद लोग बढ़ी असे रहेंगे सोशल कॉंटेट को आवाइड करेंगे सेफ रहिए बस पढ़ाई करें थैंक यू